अब तो यार, एडिटिंग टीम भी फोन लगाके वोल भी है, लेंस इसे थोड़ा सा उपर आ जाओ, क्या कर रहे हो बाबाजी, बढ़ टॉपिक ही इतना वास्ट है और कुछ छोड़ा नहीं जा सकता यार इसमें, मतलब कुछ भी नहीं छोड़ सकते, आपन इसमें कुछ भी तो इस वीडियो में दोस्तो हम लोग बात करने वाले बहुत इंपोर्टेंट कॉम्बिनेशन ओफ लेंसेज की तरफ, तो चलिए बढ़ते हैं और पढ़ते हैं कॉम्बिनेशन ओफ लेंसेज की तरफ, तो यार, कभी भी दो लेंसेज को कंबाइन किया जाए, वेदर दो जाएंगे बस इतना ही तो याद रखना है और अगर डरिवेशन नहीं आता है, तो कोई बात नहीं, नीचे लिंक दी हुई है, बार बात बार वाद दे काज़ी लेंसेज बोलता हूँ जाओ जरा basic और strong करके आओ तब तो MCQ में number बटोर पाओगे मिरे भाई तो यार इसी लिए वहाँ जाओ सीख कर वापिस आजाओ नहीं तो कोई दिक्कार नहीं है formula ये है अब हमको सब को पता है कि power of lens क्या होता है 1 upon focal length P is equal to 1 upon F हमको किसको पता है कि power का formula क्या होता है pledge से याद आया pledge आईगी चिंता मत करो और इस बार और धमाकेदार तरीके से आईगी क्या कोई नया तरीका है देखते हैं आप क्या है January में मिलेगा वो तो चलो तो P equivalent so 1 upon F equivalent is P equivalent 1 upon F1 is P1 1 upon F2 is P2 तो P equivalent आजाएगा हमारे पास P1 plus P2 तो यार ये अपने पास हो गया formula कब जब दो lenses को combine किया जाए अब कुछ cases ऐसे हैं जहां पर अपन से questions जब आता है तो बनता नहीं है यार बड़ी विक्कत आती है तो अपन उसको कुछ cases ले रहा है अपन यहां पर भी वो ही यार सबसे पहला तो incident rays are parallel and reflected in fact refracted rays also parallel find the distance between the lenses एक case ये है एक case ये है आई भी parallel थी जा भी parallel रही है बताओ इन दोनों के बीच की distance क्या है अगर पहले की focal length है फन है दूसरे की focal length f2 है तो बाई कैसे करें? कैसे करें? यह question उठता है न अरे बिल्कुल basic है बिल्कुल आसान है यार कैसे? देखो ये बताओ ये जो इसकी parallel rays आ रही है ये किस point पर मिलेगी? वही focus पर मिलेगी उसने तो कसम खा ली है ना यार कि parallel आने वाली rays तो focus पर ही मिलेगी तो यार ये मिलेगी focus पर तो ये distance हो गई f1 अब बोल रहा है कि जाने वाली rays भी parallel है तो ये lens क्या बोलता है कब rays parallel निकलेंगी? जब जो rays है वह इसके focus से आए इसका क्या मतलब हुआ? इसी point पर दूसरे वाले का focus आ जाना चाहिए मतलब इस lens का focus इसी point पर आ जाना चाहिए तब ही तो focus से आने वाली rays कैसी हो जाएंगी? after reflection parallel यानि ये distance हो गई F1 के बराबर ये हो गई इसकी F2 के बराबर तो D कितना आना चाहिए? F1 प्लस F2 ठीक है? बिल्कुल दिमार में बैड़ी गया होगा अब देखो ज़रा इदर ये rays आ रही है parallel और जा भी रही है parallel तो भाई obviously ये parallel आने वाली rays को तो इसके focus पे मिलाएगा बट concave कभी भी concave में focus वाली rays को parallel नहीं करता जो focus से आती है, जो focus की तरफ आती है, उनको parallel करता है, यानि कि यार ये rays जो है न ये rays after reflection जा रही थी अपने focus की तरफ, मगर वो जो focus है, वो actually में concave का भी focus है तो जो concave के focus की तरफ rays आएंगी, वो उनको क्या कर देगा parallel, तो अब बताव ज़रा, ये d distance कितनी होगी, पूरी distance कितनी है, f1 और ये distance क्या होई, f2 मतलब, convex का जो focus है जहाँ rays जा रही थी, वहीं concave का focus है, तो concave बीच में अपने focus की तरफ आने वाली rays को parallel कर देगा यही तो किया तो d कितना आ गया तो d आ गया हमारे पास, f1 minus f2, और हो गया न, कितना असान जल्दी से पहले सकालो, screen shot फिर एक और case की बात करते हैं तो भाई, दिमाग में बैढ़ी आईए अब बढ़ते हैं next case की तरफ तो यार, अगर मेरे पास एक convex और concave को आपस में combine किया जाए तो क्या cases बनते हैं, किस की तरफ भेव करेगा यार, अपन normal goggles लगाते हैं जो sunglasses लगाते हैं यार, वो भी तो curved होते हैं फिर ऐसा क्या है उनके अंदर क्योंकि पार भी नहीं होती जबकि दिखते तो convex टाइप है एक side से concave टाइप है तो यार, इसमें यह याद रखना है तुमें अगर जैसे यह F1 है और यह F2 है तो F equivalent क्या मिला? 1 upon F1 plus minus of 1 upon F2, क्योंकि यह minus हो जाएगा अगर F1 बड़ा हुआ यानि कि किसकी focal lens जाद होई convex की, तो यह answer आप देख लो negative आएगा, क्यों? क्योंकि अगर F1 बड़ा हुआ तो 1 upon F1 छोटा होगा यानि कि इसकी power कम होगी तो यानि concave की तरह behave करेगा, negative answer आएगा बट अगर आपके पास F1 छोटा हुआ F2 बड़ा हुआ, मतलब जिस lens की focal length बड़ी होगी जादा होगी, उसके opposite की तरह behave करेगा वो मतलब अगर concave की focal length जादा है, तो convex की तरह behave करेगा, convex की focal length जादा है, तो concave की तरह behave करेगा, और अगर दोनों की focal length same है, उस case में F1 और F2 अगर same हो गए तो 1 upon F1 minus 1 upon F2 में वो 0 आजाएगा, तो focal length आजाएगी infinity, ये बन गया एक clean glass slab, आ रही थी parallel, जा रही है parallel आपका normal वाला चश्मा, तो जल्दी से ले लो पहले इसका screen shot वापस तो भाई, ये हुआ आपके पास combination of lenses से एक रिष्टा बन गया जल्दी से आ जाओ इंस्टा पर follow करो बाबा का गैंग subscribe करो, like करो, share करो बताओ सबको कि MCQ सीरीज चल रही है भाई इस वीडियो में इतना ही जय हो